तो दोस्तो ओपो ने ब्रांड न्यूव स्मार्टफोन ओपो ए-31 इंडोरेंसिया में लांच कर दिया है तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे इसी ओपो ए-31 के फूल स्पैसिफिकेशन के बारे में और इंडिया में कप तक और कितने प्राइज में लांच कर जा सकता है तो आप भी ज्यादा जानना चाहते हैं इसी ओपो ए-31 स्मार्टफोन के बारे में इस वीडियो को शुरू से इंड तर देखेगा आईए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले बात करते हैं ओपो ए-31 के फ्रेंट साइड के बारे में बड़ी सी डिस्प्ले दी गई दोस्तों 6.5 इंच का SD प्लस IPS डिस्प्ले दिए गये है जो की वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है और इसी वाटर ड्रॉप नॉच में आपको 8 मेव पिक्सल का सेल्फ के बारे में रेर सैड में आपको पॉली कर्पोरेंट का बैक ग्यांगे है जो की Glossy Green Finishing के साथ आता है उसके साथ ही आपको रेर सैड में फिचकल फिंगर प्रिंट दिया गोई है कैमरें की बात करें दोस्तों तो रेर सैड में आपको ट्रिपल कैमरा सेड़ दिए गे है ज जो कि एक octa core processor है और आपके user experience को बहतर बनाने के लिए Android 9 Pie का support दिया गया है जो कि Color OS 6.1 के साथ आता है connectivity की बात करें दोस्तों तो charging के लिए आपको micro USB port दिया गया है 3.5 audio jack, dual sim slot, SD card का option दिया गया है उसके साथ ये आपको 2400 mh का battery दिया गया है जो 10W charging support के साथ आता है color variant की बात करें दोस्तों तो OPPO A31 का दो color variant आता है पहला color है fantasy white और दूसरा color है mystery black और अब finally बात कर लेते हैं OPPO A31 के price और variant के बारे में एक variant में launch किया गया है दोस्तों 4GB RAM, 128GB internal storage इंडिया नूपीज में अगर मैं calculate करके आपको बताओं तो 13500 रुबे में launch किया गया है OPPO A31 स्मार्टफोन के बारे में कुछ ही थी information उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like कर दिएगा और मेरे चैने को subscribe कर लिजेगा धन्यवाद कर दिए आपको यह वीडियो पसंद आया होगा यह वीडियो पसंद आया है